नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है क्योंकि finally staff selection commission SSC द्वारा मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस का लेटेस्ट रिक्रूटमेंट का ऑफिशियल notification जारी हो चुका है। जी हां दोस्तों, इस साल 2021 की ये नई भर्ती होने जा रही है, बम्पर भर्ती है जो कि सभी क्वालिफाइड कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसीज है। दसवीं पास से लेकर के बारहवीं पास और ग्रेजुएट पास सभी स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको इस वैकेंसी की पूरी जानकारी देंगे, कैसे आपको अप्लाई करना है, आवेदन कब से कब तक चलेंगे, salary क्या मिलेगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, सारी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों में शेयर करें। इस प्रकार सरकारी नौकरी की जानकारी के लिए सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं ssc mts latest recruitment के बारे में। 2021 का लेटेस्ट रिक्रूटमेंट का notification है। salary आपको मिल रही है बीस हजार पाँच सौ रुपये per month. Education qualification tenth, twelfth और ग्रेजुएट पास कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी है। ऑल ओवर इंडिया की ये वैकेंसी है, किसी भी राज्य में आप रहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है 21 मार्च 2021 है आवेदन करने की, तो 21 मार्च 2021 तक आप जो है अप्लाई कर सकते हैं इस वैकेंसी के लिए। आपको लेकर चलते हैं सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर, आपको बताते हैं आज की इस पूरी वैकेंसी के बारे में। तो हमारी वेबसाइट पर आने के लिए गूगल में सर्च करें Sarkari Today News dot com. जैसे ही आप Sarkari Today News dot com search करेंगे, आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी की नई वैकेंसी के बारे में, जो कि मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस की पोस्ट पे वैकेंसी है। टोटल vacancy 8000 पदों पर यह बम्पर भर्ती है और आवेदन ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं। केवल आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा। जी हां दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आप यहां पर देखते हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर लिंक एक्टिवेट हो चुका है। और आपको बता दें, ssc mts की इस भर्ती के लिए ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया की जॉब है, ऑल ओवर इंडिया की जॉब लोकेशन है। और वहीं सिलेक्शन प्रोसेस, चयन प्रक्रिया में आपकी एग्जाम होगी, जो कि दो एग्जाम होगी, पेपर वन और पेपर टू। salary आपको मिल रही है बावन सौ से लेके बीस हजार दो सौ प्लस ग्रेड पे आपको अठारह सौ रुपये मिलेंगे। एज लिमिट जो है अठारह से पच्चीस साल अगर आपकी, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और आईसीयू में छूट लगते हैं रिजर्व कैंडिडेट्स को। एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये है, वहीं एससी एसटी फीमेल के लिए बिल्कुल फ्री है। पेमेंट आप ऑनलाइन भी करा सकते हैं किसी भी माध्यम से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन दसवीं पास कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी है। दसवीं के अलावा अगर आप बारहवीं पास हैं, ग्रेजुएट पास हैं, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन जो है शुरू हो चुके हैं पाँच फरवरी 2021 से 21 मार्च 2021 इसकी लास्ट डेट है। एग्जाम जो होंगे आपके एक जुलाई 2021 से 20 जुलाई 2021 तक आपके एग्जाम होंगे। आवेदन करने का लिंक ये रहा ऑफिशियल notification के साथ में। तो notification ये रहा, notification में आप जाकर के पूरी भर्ती की जानकारी ले सकते हैं। जो जानकारी हमने आपको दी है वही पूरी जानकारी आप यहां पर भी देख सकते हैं। तो सारी जानकारी यहां पर है। साथ ही साथ आपको बता दें कि यहां पर आयु सीमा में छूट किस प्रकार रहेगी।
एस सी एस टी को पाँच साल की छूट है, ओबीसी को तीन साल की छूट है, बाकी अदर्स कैंडिडेट्स को भी आयु सीमा में छूट का बेनिफिट मिलेगा। यहाँ पर आपका एग्जाम किस प्रकार होगा, एग्जाम का पैटर्न क्या होगा, चलिए आपको बता देते हैं। यहाँ पर आप देखते हैं एग्जाम के सेंटर्स आपके कहां कहां पर आएंगे, वो सारी डिटेल्स के साथ जानकारी दे रखी है। और ये रहा आपका एग्जाम का पैटर्न। आप देखते हैं पेपर वन में आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा, सीबीटी बेस्ड एग्जाम होगा, general English, general intelligence and reasoning, numerical aptitude और जनरल अवेयरनेस के आपके सवाल पूछे जाएंगे। पच्चीस पच्चीस नंबर के पच्चीस सवाल होंगे, नब्बे मिनट आपको मिलेंगे। तो यहाँ पर आपका एग्जाम का पैटर्न होगा इस प्रकार का, ठीक है। सेकंड पेपर जो है डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा, वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देखते हैं सिलेबस पूरा का पूरा यहाँ पर मेंशन कर रखा है, किस प्रकार आपका सिलेबस होने जा रहा है, किस प्रकार आपको तैयारी करनी है, सब्जेक्ट वाइज आप एक एक सब्जेक्ट वाइज यहाँ पर आप तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी के प्रकार आपको तैयारी करनी होगी। notification में आपको पूरी प्रिपरेशन दे रखी है कि आपका यहाँ पर किस प्रकार एग्जाम होने वाला है, किस प्रकार आपको तैयारी करनी है। तो notification को ध्यान से पढ़ लीजिएगा, यहाँ पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। आवेदन करने से पहले आप इस notification में चेकआउट कर सकते हैं कि आपको यहाँ पर अप्लाई कैसे करना है और यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में सारी जानकारी है, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में सारी जानकारी है, सभी जानकारी यहाँ पर दी गई है। फिर भी कोई सवाल या शंका हो तो कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।